चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन रीड कर लो। क्वेश्चन क्या कह रहा है, charge Q is uniformly distributed over a thin half ring of radius capital R. The electric field at the center of the ring is। सबसे पहले एक रिंग बनाते हैं, फिगर बना लेते हैं, देखते हैं कैसा बनता है। ये हाफ रिंग हो गया, ठीक है, इस पे चार्जेस भरे हुए हैं, ठीक है। कितने चार्जेस हैं? प्लस क्यू चार्ज है। ये उसका सेंटर है ओ, ठीक है, और इसका रेडियस कैपिटल आर है। चलो ये हो गया। अब हमने ये कहा ये एक्सिस हम बना देते हैं, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस। इधर एक्स एक्सिस हो गया, इधर एक्स डैश हो गया, ऊपर वाई हो गया और नीचे ऑब्वियस सी बात है वाई डैश हो गया, ठीक है। हमने क्या किया कि यहां से एक छोटा सा एलिमेंट ले लिया, ये छोटा सा एलिमेंट लिया, इस एलिमेंट में जो चार्ज है, ये एलिमेंट की बात कर रहे हैं, मैं इसको दूसरे कलर से डिनोट कर दे रहा हूं। यहां से लेकर ये पोर्शन, इस एलिमेंट को हमने कहा इसमें चार्ज भरा हुआ है डी क्यू, इसकी लेंथ है यहां से यहां तक D L, D L length है, चार्ज है डी क्यू। अच्छा, ये एंगल हम कंसिडर कर लेते हैं थीटा, और ये दोनों, ये जो एलिमेंट है डी एल उसके बीच का एंगल डी थीटा कंसिडर कर लेते हैं। कितना? D theta. तो angle is equal to arc upon radius होता है, सब जानते हैं। Angle is equal to arc upon radius, ये होता है। तो यहां पर एंगल, अच्छा रेडियस यहां पर क्या होगा, ये आर होगा, यहां से लेकर ये आर हो गया। तो एंगल यहां पर डी थीटा हुआ, आर्क डी एल हुआ, और रेडियस क्या हुआ, कैपिटल आर हुआ। तो it means अगर मैं आर को क्रॉस मल्टीप्लाई करूं तो D L is equal to R D theta होगा, करेक्ट है, बिल्कुल सही, D L is equal to R. अच्छा, अब लीनियर चार्ज डेंसिटी क्या होती है, total charge divided by length Q by L. यहां से ये लेंथ कितनी होगी, पाई आर होगी, pi capital R, half semi circle है ना, या हाफ सर्कल हाफ सर्कल है या सेमी सर्कल बोलो तो पाई आर होगा, करेक्ट है। तो lambda is equal to pi into R हुआ। तो अगर मैं ये जो पोर्शन है इसमें जो चार्ज है डी क्यू, ये जो चार्ज है डी क्यू, इसकी वैल्यू कितनी होगी, तो d Q is equal to होगा लैम्डा इंटू डी एल, सही बोल रहे हैं। चलो तो लैम्डा की वैल्यू अभी एज it is रहने देते हैं, डी एल की वैल्यू रख देते हैं। डी एल की वैल्यू क्या है, आर डी थीटा।
R d theta. Lambda की वैल्यू जब भी हमको रखनी होगी Q upon pi are रखेंगे, याद रखना इस बात को। अब ध्यान से देखना, ये जो एलिमेंट है चार्ज एलिमेंट dq, ये सेंटर पे, क्योंकि सारे रूल जो बने हुए हैं पॉइंट चार्ज के लिए बने हुए हैं, तो ये जो छोटा सा चार्ज है वो सेंटर पे कितना मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा और उसकी डायरेक्शन क्या होगी, क्योंकि पॉजिटिव है तो आउटवर्ड डायरेक्शन में होगा, और ये electric field होगी D E। अब ये electric field की वैल्यू कितनी होगी, तो जनरली electric field का फॉर्मूला क्या होता है, electric field का फॉर्मूला होता है के क्यू, के क्यू ये क्यों नहीं चल रहा है, K Q upon R square ये होता है। तो यहाँ सोर्स चार्ज dq कहा जाएगा ना, ये ये कितनी electric field यहाँ बना रहा है, तो उसकी वैल्यू होगी, मैं यहाँ लिख दे रहा हूं, D E is equal to K into D Q upon R का स्क्वायर। वहां से यहां तक की डिस्टेंस कितनी है, आर ही तो है, यहां से इसकी डिस्टेंस होगी। अब ये अगर एंगल थीटा है, देखो मैंने यहाँ लिखा हुआ है ये थीटा है, तो ऑब्वियस सी बात है ये वर्टिकली अपोजिट एंगल ये भी थीटा होगा। इसके दो कंपोनेंट होंगे, एक ये इधर होगा एक इधर होगा। ये वाला कंपोनेंट D E cos theta होगा और नीचे वाला D E sine theta होगा, करेक्ट है। अच्छा, यही छोटा सा एलिमेंट अगर इधर हो तो electric field का डायरेक्शन कैसा होगा, इधर होगा, और ये एंगल हम थीटा ले लें तो फिर से ये थीटा हो जाएगा और ये हो जाएगा D E cos theta, और इधर का एलिमेंट कितना होगा D E sine theta. तो ध्यान से देखो D E cos theta D E cos theta cut जाएगा ना, जैसे हमने dq इधर लिया था, dq अगर इधर लेंगे तो D E cos theta का टर्म जो है कैंसिल आउट हो रहा है, जबकि D E sine theta का टर्म जुड़ रहा है। पॉइंट याद रहेगा। अब देखो D E sine theta, अगर मैं electric field निकालना चाहता हूं तो D E sine theta को मैं इंटीग्रेट करूंगा, ध्यान रखना इस बात को। इंटीग्रेट कहां से कहां तक करूंगा, जीरो, ये एंगल है जीरो और ये एंगल है वन एटी, वन एटी डिग्री कहो या रेडियन में पाई कहो, करेक्ट है, जीरो टू पाई। तो इंटीग्रेट मैं करूंगा जीरो टू पाई, तो d की वैल्यू पहले रख देते हैं, d की वैल्यू, d की value k d Q by R square, k into d Q की वैल्यू हम लोगों ने निकाली है lambda R, lambda R d theta upon R square, ये हो गया डी ई की वैल्यू। ये वैल्यू अगर हम रख दें यहां पर इस फॉर्मूले में तो क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो, k lambda R d theta sine theta upon R square, correct है। अब आर स्क्वायर से एक आर कट जाएगा, E is equal to क्या हो जाएगा, k lambda upon R sine theta d theta, सही है। लिमिट कहां से कहां तक, जीरो टू पाई, ये पॉइंट याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है ये, जीरो टू पाई, करेक्ट। अब इसको मैं थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर दूं, नेक्स्ट पेज पे कर दूं क्या, चलो नेक्स्ट पेज पे कर देता हूं। फिर से एक बार देख लेते हैं। E is equal to, ठीक है नेक्स्ट पेज पे करते हैं, E is equal to K lambda by R sine theta d theta, limit zero to pi. तो साइन थीटा का इंटीग्रेशन क्या होता है, साइन थीटा का इंटीग्रेशन माइनस कॉस थीटा होता है, याद है ना। तो K lambda by R into minus cos theta, limit zero to pi, minus को बाहर कर दो, minus K lambda by R, ठीक है, और cos theta zero to pi, और अब अपर लिमिट पहले रख देते हैं और उसके बाद lower limit, cos pi minus cos zero कितना हो जाएगा, कॉस पाई की वैल्यू कितनी होती है माइनस वन, और कॉस जीरो की वैल्यू प्लस वन, तो ये कितना आ जाएगा minus K lambda by R into minus two हो जाएगा, minus minus plus plus two K lambda by R. Lambda की वैल्यू हम लोगों ने निकाली हुई थी, कितनी निकाली थी देखो जरा, लैम्डा की value Q by pi R, Q by pi R रख देते हैं, लैम्डा की value Q by pi R, और यहाँ पर आर पहले से है। अच्छा इसमें एक चीज और, लैम्डा के की वैल्यू भी तो रखनी है, तो क्या हो जाएगा, के की वैल्यू टू अपॉन are, के की value one upon four pi epsilon naught into Q by pi R, तो ये फाइनली हो जाएगा two Q two Q upon four pi square epsilon naught R square. Two Q, देखो जरा ये कुछ आ रहा है ऐसा कुछ, two Q upon four pi epsilon naught R square, two ऊपर नहीं है, टू, अच्छा टू काट देते हैं, चेक कर लेते हैं, टू काटने के बाद क्या आ रहा है, टू को अगर ये कट कर दिया जाए तो Q upon two pi square epsilon naught R square. अब देखो आ रहा है क्या, two pi square epsilon naught R square, ये पहला ही वाला ऑप्शन तो है, देखो एक बार चेक कर लो, Q upon two pi square epsilon naught R square. चलो ठीक है, करेक्ट है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।